नीट 24 के application form स्टार्ट हो चुके हैं। इस बार इसकी वेबसाइट चेंज हुई है। जो नीट की वेबसाइट है जिस पर ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई करने हैं, वो NEET dot N T A online dot in है। तो इस वेबसाइट पर आपको registration करना है और इसी पर आपको इंफॉर्मेशन बुलेटिन वगैरह सारी इंफॉर्मेशन इसी वेबसाइट पर मिलेगी। यहाँ से ही एडमिट कार्ड डाउनलोड करना है। तो जैसे ही हम इस वेबसाइट पर विजिट करते हैं NEET dot N T A online dot in, तो आपको इस प्रकार का इंटरफेस मिलता है। यहाँ पर यहाँ पर ऊपर ही ऊपर आपको नीट यूजी 24 का टेब मिलेगा, इंफॉर्मेशन बुलेटिन मिलेगा। यहाँ पर इंफॉर्मेशन बुलेटिन हिंदी और इंग्लिश दोनों में मिलेगा। जैसे अगर आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो थोड़ा सा स्क्रॉल करना है नीचे, यहाँ पर अप्लाई फॉर ऑनलाइन registration का टेब दिया गया है, फिल ऑनलाइन application form और सबमिट डॉक्यूमेंट्स का टेब यहाँ पर दिया गया है। न्यू registration करने वाले कैंडिडेट्स के लिए new candidate registration register here पर क्लिक करना है और जिस प्रकार से पिछली बार आपने registration किया था उसी प्रकार से registration करना है। हालांकि ये registration का प्रोसेस हम आपको स्टेप बाय स्टेप समझा देंगे कि कौन से कॉलम में आपको क्या फिल करना है ताकि आपके किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो इसमें। अब इसमें जिन्होंने पहले registration कर दिया दोबारा से लॉगिन कर रहे हैं तो यहाँ application form पर क्लिक करेंगे, लॉगिन बाई पर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन नंबर डालेंगे, पासवर्ड डाल के सिक्योरिटी पिन डाल के लॉगिन कर लेंगे। तो आपका जो फॉर्म इनकम्प्लीट किया है वो कंप्लीट करना है तब लॉगिन करना है, या फिर आगे की एक्शन के लिए लॉगिन करना है तो यहाँ से लॉगिन कर सकते हैं आप। लेकिन फर्स्ट में न्यू कैंडिडेट रजिस्टर हेयर पर क्लिक करना है तो यहाँ से आपको registration करना है। तो step by step next video में आपको बता दूंगा कि कैसे कैसे कौन से कॉलम में क्या फिल करना है। तो आप इंफॉर्मेशन बुलेटिन भी इसका पढ़ सकते हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में ये अवेलेबल है। तो ये जानकारी थी नीट की वेबसाइट चेंज के बारे में और ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट के बारे में। तो next video step by step का मैं जल्द लेके आ रहा हूँ। मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।